जैश्री राध है, पुझेश्री सद्गुर्दे भगवान के चर्णों में प्रणाम पुझेश्री स्वामी रामसुकदाजी महराज कहते है मनुष्य शरीर सबसे दुल्लब है इसमें ऐसी सामर्त है, ऐसा अधिकार मिला हुआ है कि यह अपनी संसार की और भगवान की सब की पूर्ती कर सकता है अपना तथा संसार का कल्यान कर सकता है और भगवान को प्रसन कर सकता है जैसे 84 लाख योनियों में मनुष्य शरीर दुल्लब है ऐसे ही मनुष्य शरीर में सतसंग दुल्लब है भगवान की विशेश कृपा की पहचान है सत्संग प्राप्त होना पुज्य स्वयम जियोती जी महराज ने कहा था कि जीवन मुक्त महापुर्षों के साथ निश्काम प्रेम सत्संग है वास्तव में भगवान में प्रियता होना सत्संग है भगवान हमारे हैं, यह असली सत्संग है, दुर्गुन दुराचारों के त्याक का नाम भी सत्संग है सत्चर्चा को भी सत्संग कह देते हैं, पर वास्तों में सत्संग भगवान में प्रेम का नाम है उनके बिना रहा न जाए इसलिए सबसे प्रेम ही मांगना चाहिए संत, शास्तर, सद्भाव भगवान का हिर्दय है विशेश कृपा करके ही भगवान अपना हिर्दय देते है संसार में, संसार से सतसंग से संसार से वैराग्य और भगवान में अनुराग अपने आप होता है सत्संग करने से प्रतिकूलता भी आनंद देने वाली हो जाती है भगवान के साथ मनुष्य ही खेल सकते हैं इसलिए भगवान मनुष्य को सखा ही बनाते हैं चेला नहीं बनाते मनुष्य को भगवान ने अपने लिए बनाया है यह विशेष्टा हमारी नहीं प्रत्युत भगवत किर्पा की है भगवान के समान शिक्षा देने वाला समझाने वाला और कोई नहीं हर एक घटना परिस्तिती में वे हमें समझा रही है जिससे साधक मिलना चाहता है वे मिला हुआ है और जिससे अलग होना चाहता है वे है अलग है जो अलग है वे मिलेगा कैसे साधक का काम केवल बहम को मिटाना है पता लगते ही पाप करना छोड़ दो तो पहले किये पाप भी माफ हो जाएंगे पहले किये पाप भी माफ हो जाएंगे भगवान की कृपा से ही हमें यहां सत्संग का मौका मिला है यह सत्संग ऐसा है जैसे खारे समुद्र में अमरित का कुंड लंका में विभीशन परंतु प्राप्त होने के बाद वस्तु की दुरलबता दीखती नहीं ऐसा मौका अपने उद्योग से मिलना कठिन है भगवान की विशेश कृपा से ही हमें यहां सत्संग का मौका मिला है यह सत्संग ऐसा है जैसे खारे समुद्र में अमरित का कुंड मरू प्रदेश में वर्षा और लंका में विभीशन परंतु प्राप्त होने के बाद वस्तु की दुरलबता दीखती नहीं ऐसा मौका अपने परिश्रम से मिलना कठिन है लोग कहते हैं बार-बार सत्संग करने से क्या लाब है पर शंकर जी सदा सत्संग मांगते है कि बार-बार वर मांग हूं हर्षि देव श्री रंग पद सरोज अनपायनी भक्ति सदा सत्संग ही नात मैं आपका हूं आप मेरे हूं ऐसा सुनकर भगवान को बड़ा आनन दाता है, ऐसा कहने वाले का भगवान बड़ा आदर करते हैं, भगवान ने अपने सन्मुख होने के लिए जीव को मनुश्य शरीर दिया है, हर एक मनुश्य के सामने ऐसी परिस्तिती आती है कि वह संसार से उकता जाए, यह भगवान की क सरपा है, जो संसार से कभी उकताए नहीं, ऐसा व्यक्ति मिलेगा नहीं, यह भगवान का आहवाहन है, वे प्रत्येक जीव को अपनी तरफ बुला रहे हैं, इसलिए प्रत्येक व्यक्ति को अपने इस्तिती से संतोश नहीं होता, अपने इस्तिती से संतोश नहीं होता, जै श्रीरादे